हरे किष्णा सभी भक्तों को गुरु पूर्णियमा की बहुत बहुत वधाई और शुप कामना है ये गुरु पूर्णियम महोँसव विशेष रूप से भागवान श्रुकृ कर्ष्ण के मुख serpent रूप से 24 अवतारों का मरनन श्रीमद भागवतम के पशनतम सकंद में मिलता है उन 24 अवतारों में से 17 अवतार है भागवान श्रुला वीद व्यास जी शिला व्यास देव जी का अवतार भगवान का शक्ता वेश अवतार है अर्धार्थ भगवान की शक्ती लेकर आई शिला वेद व्यास जी विशेश रूप से हम सनातन धर्म के ग्रंतों का लिखित रूप में उन्होंने ही इसका संकलन किया और शिला वेद व्यास जी ये गुरुकुल सिस्टम या अध्यात्मिक जीवन जो है ये अध्यात्मिक जीवन में सनातन धर्मे वर्णन है कावमार आचारते प्राग्यो पहलाद महराज कहते हैं श्रीमद भागवत के सब्तम सकंद में कि काउमा रवस्ता पाच वर्ष की उम्र से गुरुकुल में जल माता पिता पहले भेशते थे और गुरुकुल में रहकर गुरु के द्वारा शिश्य जो है वो इन वहिदिक ग्रंतों का ज्ञान प्राप्त करते थे वास्तों में जो आदी पुरातन यही सनातन धर्म है जो स्रिश्टी के आरंब में भागवान श्रीकृष्ण ने जो मनुश्यों के लिए नियम बताए वही सनातन धर्म कहलाते हैं जिसको दूसरे रूप में वर्ण आश्रम धर्म भी कहा जा सकता है वर्ण आश्रम धर्म करता है जैसे चार वर्ण चार आश्रम चार वर्णों में आते हैं ब्रह्मन चत्रिया वैश्य और शूद्र और चार आश्रमों में आते हैं ब्रह्मचर आश्रम ग्रस्त आश्रम वा गों में बटा गया है और मुख्य रूप से भागवान गीता में कहते हैं चातुरवन, मयास, रिस्टम, गुण, कर्म, विभाक्षा कि अर्जुन मैंने जो विभाजन किया है चार वर्णों का ब्रह्मन, चत्रिय, वैश, शुद्र का मैंने उसके गुण, और कर्मों से विभा वल आचरण अगर वो नहीं करते तो फिर वो ब्रह्मन कैसे होंगे अगर आचरण ब्रह्मन करें हैं तो जब सत्यूग त्रेता द्वापर में तो इस तरह से मौखिक रूप से ही गुरु अपने शिश्यों को ग्यान दिया करते थे लेकिन इस कल्यूग के आरंब होने से पूर को स्मर्ण रख सकें कंठस्ट कर सकें इसलिए उन्होंने इने राइटिंग में चार वेद कि फिर वेदांतों को और आसान करने के लिए वेदान तूसूत्र लिके देखा अब कल्यूक के लोगों के लिए कठिन है तो उन्होंने 108 उपनिशन दिये देखा अभी वी कठिन है कल्यूक के जीवों के लिए इने समझवाना तो उन्हें और असान करने के लिए 18 पुराण दिये महा भारत भी उन्होंने दिया लिखित रूप में जिसका वन पर्व का 25 वे से 42 वांध्याई श्रीमत भगबत गीता जो भगवान श्रीकृष्ट के मुखारविन्द से निक्ता दिव्य उपदेश दिव्य ग्यान है और फिर 18 पुराणों में तीन विभाग करके 6 पुराण लखे लिखे सतोगुणी लोग के लिए 6 पुराण रखे रजोगुणी लोग के लिए 6 पुराण तमोगुणी लोग के लिए क्योंकि समाज में सब तरह के लोग हैं तो वो धीरे धीरे एक एक जैसे बच्चा प्राइमरी से सेकेंडरी से हार सकेंडरी फिर ग्रेजुएशन फिर पी अचिडी करता है ऐसे ही उन्होंने जो तमोगुण में पड़े लोग थे तमोगुण में अरथा जो मासाहार, मदिरापान, बुरे कर्म करना, बारा वारा बजे तक सोना इस तरह के तमोगुणी लोगों को उठाने कर पहले रजोगुण और फिर रजोगुण से सतोगुण तक लाए जा सके क्योंकि इस स्रिष्टी को बनाने का मकसद ही भगवान का है कि वो जीवात्माई जो असंख जीव भगवान से बिछुड कर स्वतंत्र रहकर सुख भोगना जिन जीवों ने चाहा उन्हीं को ही ऐसे मृत्यू लोग और इस बहुतिक जगत में भेजा गया है तो वो इन वैदिक ग्रंतों का सहयता लेकर वो अध्यात्मिक जीवन में उन्नती कर सके और वापिस भगवान के पास वईकुंठ लोग में लोट सके इस संसार को कहते है कुंठ जगत जो कलेशों से भरा हुआ है और भगवान के धाम को कहते है वई कुंठ जगत जो वई कार्थ होता है रहित कुंठ कार्थ होता है कलेश जो कलेशों से रहित जगत है ऐसे में ये गुरु पूर्णीमा का जो उत्सव है ये श्रिला वीद व्यास जी जो है जिनोंने सब ये वैदिक ग्रंद प्रादान किये एक तरह से जो गुरु है वो भगवान वेद व्यास जी के ही ज्यान का जो आगे परचार परसार कर रहे हैं उनका प्रतिनिधित्व कर रहे हैं उन्हीं को ही उसी आधार पर ये गुरु पूर्णीमा या व्यास पूर्णीमा शब्द कह गया है ऐसे में जो भगवान कृष्ण के भगवान के अवतार है वेद व्यास जी उसी वैदिक ग्यान को उसी सनादंधर्म के ग्यान को आगे में परचार परसार हो तो लोग धर्म अर्थ काम और मोक्ष अंत में जीवन के मोक्ष प्राप्ट कर सकें लेकिन कैसा जीवन जीए धर्म का विचार करते हुए फिर बीच में रखा अर्थ कहते हैं धन कमाना काम कहते हैं इंद्रियों का तरपन करना ठीक है धन भी कमाना है इं भगवान से चल रही चार ऐसी गुरू परंपराएं हैं जिनका वर्णन पदम पुराण में भगवान वीद व्यास जी ने किया उन में से एक है श्री ब्रह्म संपरदाए या जो श्री ब्रह्म मधव गवडिय संपरदाई के नाम से भी जानी जाती है तो इस ब्रह्म संपरद बहर्माजी को ग्यान दीया ब्रह्माजी ने नारथ जी को नारथ जी ने भगवाद वेद व्याजी गयान दिया जो दक्षिन भारत में करनाठक में हुए और उन मध्वाचार जी से परंपरा चलते हुए 22 गुरू के रूप में भगवान कृष्ण भक्त के रूप में 536 साल पहले इस कल्यूग में वेस्ट बेंगौल में नवदीप मायापुर में श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभू के रूप में राधा जी का भावले के भगव सब्सक्रान कृष्ण प्रगट हुए अपनी ही भक्ति कल्यूग के जीवों को बताने के लिए सिखाने के लिए और उसी परंपरा में 32 गुरू प्रभू पाजी और अब 33 आचारे परंपरा चल रही है जिसमें अब 33 आचारे जो है इस प्रेविश्वर में जैसे घराने से हैं और लगभग 45 साल से श्विल अप्रभू पार जी के मारदर्शन में आग्याओं में वह पर चार प्रसार करें हैं ऐसी ही तीन और परंपराएं हैं जिन मेंसे एक है कुमार संपरदाए जिसमें से भागमान ने सबसे पहले ग्यार ब्रह्मा जी के चार मानस कि मुक आचारे हैं श्वि निम्बार इकाम जारे जैसे ब्रम संपरदाए के सब्से पहले ग्यान लक्श्मी जी को दिया और जिसके प्रमक आचारे हैं श्वि रामानुजजचारे और चौती प्रमाणिक संपर्दाय है श्री रुद्र संपर्दाय जिसमे भगवान ने सबसे पहले ज्यान शिवजी को दिया और उसके मुख्य आचारे हैं श्री विश्णो स्वामेजी इस चारों महान आचारे दक्षिन भारत में हुए और फिर आगे ये परमपराय चलती लेकिन इस ब्रम संपर्दाय की विशेष्टा ये है जिसके अंदर स्वेम भगवान कृष्ण जब कल यूग में प्रगट हुए चैतन्य महाप्रभू के रूप में लगबग 500 वर्श पहले तो उन्होंने इस ब्रम संपर्दाय के माध्यम से पूरे विश्व भर में इस कृ हरे कृष्ण हरे कृष्ण लृण के नामंगाने के कि रूप निरन तर होगवान क्रिश्ळ के नामों का किरतन करना उनके नाम गान में रूप मताया उन्हों उन्हों ने और ऐसे में ये चारों महान संपर्दाए और ब्रह्म संपर्दाए में ये प्रभु पाजी प्रगट हुए वेस्ट बेंगॉल में और जिन्होंने देखते देखते अपने गुरु महराज की आग्या में पूरे विश्व भर में इस सनातन धर्म और भगवत गीता का प्रचार प्रसार किया और लगभग 11 सालों में 70 वर्ष की उम्र में 40 रुपए 7 डॉलर लेकर अमेरिका के लिए निकले दो हाड़ अटेक हुए फिर भी भगवान से प्राटना की कि प्रभु मैं अपने गुरुदेव की आग्या में चलता पड़ा हूं उनकी गुरुदेव ने आग 30 वर्ष और फिर अमेरिका के लिए निकल पड़े तो भगवान कृष्ण को प्रार्थना करते हुए कहते हैं जब दो हाड़ अटेक हो चुक है कि मैं अब लॉटने वाला नहीं हूँ मैं नहीं जानता मुसे चाहते क्या है और परिणाम में सौपन में उनको भगवान कृष के अंदर 14 वार पूरे विश्व का ब्रमण करके यह विश्व यापी अंदॉलन खड़ा कर दिया हरे कृष्ण अंदॉलन या इस कौन या अंतराश्ट्री श्वेकृष्ण भावना अमृत संग के नाम से पूरे विश्व बर में लगबग 900 के इंद्र चल रहे हैं जन से य इस दिव्य अंदॉलन के माध्यम से भगवान वेद व्यास जी जिन के लिए मुख्य रूप से विशे यह गुरु पूर्णीमा इस दिन भगवान वेद व्यास जी प्रगट हुए और उन्हें ये दिव्य उपदेश जो है कल्युक्य जीवों के लिए कृपा करके दिया इ भगवत गीटा जिसमें जो भगवान शुरी कृष्ण की वानी है और शृमत भगवतम जिसमें भगवान कि आवतारों भगवान के भकतों के वरनन हैं तो इनके दिव्य गरन्थों को जो yogurt की द्वारा संक्लित हैं और आगे उन्होंने उसके अनुबाद किये इसके मा गुरुपूर निमा या भगवान वेद्वियाजी के इस प्रागेटिके दिव उस्व पर हमें उनके चर्णों में बारबर प्रार्थना करनी चाहिए कि हेश्वला वेद्वियाजी आप कृपा करें इस वैदिक ग्यान को हम भी अपने हिर्दय में धारण करके उसके अनुसा घृषन अ क्रिकन और प्रम्हुदिए ये इस कल्यूक का तारग मंत्र है पदम इसका वर्णन स्वेङरण वेद्वियाजी ने कली संद्रण उपनश्त मेंントच में किया生 लाँखों भगवान के नाम हैं सबी द्वे हैं लेकिन कल्यूक गों का उद्दार इस 16 शब्दों के चलते फिरते गुरु मारज कहते हैं जैसे कपड़ों की धुलाई साबुन पानी से होती है ऐसे ही इस हरे कृष्ण मंत्र का जब कीर्दन करने से हमारे महला मन शुद्ध होगा जिससे हमारा मन जब शुद्ध होगा तो ही हम भगवान की चर्णों में उनकी नित्य सेवा में ल झाल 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 झाल